Hello students, welcome to Commerce Adda247। तैयार हो organising पढ़ने के लिए? तो ये आ गया है पहला पार्ट आपके लिए organising का, जहां पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं organising क्या होता है, organising की इंपॉर्टेंस क्या है, organising के क्या फीचर्स हैं और organising की क्या प्रोसेस होने वाली है। तो बच्चों चलो शुरू करते हैं बिना देर किए अपनी क्लास को। सबसे पहले ये समझ लो कि organising होता क्या है। देखो, हमने अपना फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट में प्लानिंग पढ़ लिया। आई होप कि आपने वो वाली क्लास देख ली होगी, अगर नहीं देखी है तो प्लानिंग की क्लास जाके देख लो, ठीक है। प्लानिंग के तीनों पार्ट्स पढ़ा चुका हूं, एक्सप्लेन कर चुका हूं। अब organising आता है बेटा second function of management. Organising में एक ऑर्गेनाइजेशन को अपने सारे रिसोर्सेज एक जगह पे लेके आने होते हैं, जैसा कि आप मेरे पीछे देख पा रहे होगे, है ना। दूसरी बात क्या करनी होती है, ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर डिवाइड करना पड़ता है, फंक्शनल, डिविजनल, फॉर्मल, इनफॉर्मल, और इन सारे स्ट्रक्चर्स के बारे में मैं आपको अगली वीडियो में पढ़ाने वाला हूं। देन फिर डेलीगेशन कितना करना है, decentralisation, authority, responsibility, accountability, centralisation, इन सारी चीजों के बारे में भी आपको यहां पे जानना होता है, जो कि उससे भी नेक्स्ट क्लास में आने वाला है। तो सारी वीडियोस को कवर करना आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता लग गया होगा। बेसिकली organising एक ऐसा फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट है जहां प्लानिंग के बाद एक मैनेजर को क्या करना पड़ता है, अपने सारे रिसोर्सेज को एक जगह पे लेके आना पड़ता है। अब एक प्लानिंग खत्म होने के बाद ये organising का फंक्शन स्टार्ट होता है, पहली बात तो ये। दूसरी बात, यहां पे मैनेजर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं अपने स्ट्रक्चर को डिवाइड करने के लिए, एंड मैनेजर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं ये पता करने के लिए कि कौन सा काम करना है, माने कि what activities are to be done, how they are to be done, कैसे करना है, क्यों करना है, वाई, भाई रीजन पता होना चाहिए, एंड कौन करेगा, ये सारी चीजें पता होनी चाहिए organising में। यानी कि पूरे ऑर्गेनाइजेशन का ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, कौन, कब, कहां, कैसे, ये सारे सवालों का जवाब आपको कहां मिलता है, organising में मिलता है। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि organising क्या होता है। सबसे पहले, सबसे पहले बेटा ये कि organising होता क्या है, तो इसमें ये बात समझ लो कि organising एक ऐसा फंक्शन है जो प्लानिंग के बाद आता है, मतलब कि after deciding about the first function of management, plan decide कर लेने के बाद, प्लान बना लेने के बाद एक मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर बनाए, ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर फाइनलाइज करे। तो उसके लिए वो क्या करता है, उसके लिए वो organising करता है। एंड organising को यहां पे डिटेल में बताया गया है। Organising is the process of determining what activities are to be done, what activities are to be done, करना क्या है। उसके बाद how the activities are to be grouped, कि भैया किस तरह से आप एक्टिविटीज को ग्रुप करेंगे एंड किस तरीके से एक्टिविटीज से, एक्टिविटीज को परफॉर्म करेंगे। इसके बाद How responsibility and authority are to be delegated, किस प्रकार से अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी को डेलीगेट करना है, किस तरीके से डिपार्टमेंटलाइजेशन करना है, यानी कि अपने काम को अलग-अलग डिपार्टमेंट में बांटना है, ये सारी चीजें भैया organising में एक मैनेजर को तय करनी होती हैं। इसका मतलब organising ही क्या है, वो मशीन है जिसके द्वारा पूरी कंपनी हमारी चलेगी। चलिए अब देखते हैं बेटा फटाफट से कि organising के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स और, और फीचर्स ऑफ organising. सबसे पहला डिवीजन ऑफ वर्क। यहां पे organising में आपको अपने काम को लोगों में डिवाइड करना पड़ेगा। जो हमने पढ़ा ना, हमने डिवीजन ऑफ वर्क कई जगह पढ़ा। सबसे पहले प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट में, दूसरी जगह हमने पढ़ा प्लानिंग में कि अपने काम को आपको डिवाइड करना पड़ेगा अलग-अलग लोगों में, अलग-अलग डिपार्टमेंट में। तो वो जो काम को डिवाइड करने का काम था ना, वो यहीं पे करना है आपको। अब आपको काम को देखना है कितना काम है एंड लोग कितने हैं, एंड उसके अकॉर्डिंग अपने काम को अलग-अलग लोगों में डिवाइड या डिस्ट्रीब्यूट कर देना है। सेकंड बात, कोऑर्डिनेशन। सारे डिपार्टमेंट आपस में कोऑर्डिनेटेड रहे, ये कहां चेक होगा? organising में चेक होगा। प्लुरलिटी ऑफ पर्सन, देखो यार अपने ऑर्गेनाइजेशन में हर तरह का पर्सन है, हर तरह का एक्सपीरियंस है, हर तरह का बैकग्राउंड है, हर तरह की नॉलेज है। तो भैया सबको साथ लेके, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास वाली भावना organising में रखना है। चौथा पॉइंट, कॉमन ऑब्जेक्टिव। organising में यह देखना है कि कॉमन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा किया जाए, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स को पूरा किया जाए, इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव्स को नहीं। हाँ, इंडिविजुअल ऑब्जेक्टिव्स भी इंपॉर्टेंट है, मगर not on the cost of common objectives. पांचवा, organisation is a machine of management. बेटा मैनेजमेंट की मशीन है organising. अब जैसे मैं आपको बताता हूं ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, एक घड़ी है, घड़ी के अंदर बेटा वो जो सुई चलती है ना, सुई को चलाने के लिए जब आप घड़ी खोल के देखेंगे तो उसके अंदर एक मशीन होती है, उस मशीन को एनर्जी देने के लिए सेल पड़ता है। बेटा कुछ इसी तरीके से आपको घड़ी तो दिखती है लेकिन वो मशीन नहीं दिखती है। आपको कंपनी दिखती है, आपको लोग दिखते हैं, लेकिन वो मशीन नहीं दिखती है जो उस कंपनी को चला रही है। और उस मशीन का ही नाम है organising. आपको ऑर्गेनाइजेशन दिखेगी नहीं, organising दिखेगी नहीं, आपको ऑर्गेनाइजेशन का जो पूरा प्रोसेस है, जो आपको organising का फंक्शन है, वो महसूस होगा कि भैया हाँ हमारी कंपनी बहुत ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड है। कैसे है आगे आने वाली वीडियोस में आपको पता लगेगा। अभी हम क्या पढ़ने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं organising का फीचर, या फीचर हमने पढ़ लिया, अब हम पढ़ने वाले हैं कि organising से कुछ फायदा भी हमारी कंपनी को होता है या नहीं होता है। सबसे पहला फायदा क्या है, अगर आप अपने काम को डिवाइड करेंगे तो आपको स्पेशलाइजेशन का फायदा मिलेगा, यानी कि एक इंसान एक काम को अगर बार-बार करेगा तो वो अपने काम में स्पेशलाइज हो जाएगा, टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करेगा, रिसोर्सेज को प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज करेगा। सेकेंड पॉइंट, वर्किंग रिलेशनशिप में क्लैरिटी, कौन किसका बॉस है, कौन किसका मैनेजर, कौन किसका लीडर है और कौन किसका फॉलोवर। यह बात कहां पता लगेगी आपको? पता लगेगी वर्किंग रिलेशनशिप में जब क्लैरिटी आएगी। और कब आएगी? जब आप organising अच्छे से करोगे। समझ रहे हो? मतलब कौन किसको रिपोर्ट करेगा, हु रिपोर्ट्स टू हुम, जब ये पता लग जाए ना हु रिपोर्ट्स टू हुम, कि भैया कौन किसको रिपोर्ट करेगा, मैनेजर कौन है, सबऑर्डिनेट कौन है, ठीक है, इस तरीके की चीजें हमको कहां बतानी है, organising में ही बतानी है। तो organising में ये सारी चीजें क्या हो जाती हैं, डिसाइड हो जाती हैं। ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, अगर आप organising करके रखोगे ना तो आप अपने रिसोर्सेज को प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज कर पाओगे, प्रॉपर तरीके से उनको हैंडल कर पाओगे, तब आपका कोई भी रिसोर्स वेस्ट नहीं होगा। चौथा point, adaptation to change. Organising के द्वारा ही आप चेंज को अपनी ऑर्गेनाइजेशन में अडॉप्ट करवा सकते हो। कोई बाहरी इन्वायरमेंट में चेंज हुआ, बिजनेस इन्वायरमेंट पढ़ चुकी हो ना, बाहरी इन्वायरमेंट में कोई चेंज हुआ, अब उस चेंज का फर्क आपकी कंपनी पे पड़ा और कंपनी ने अपने आप को चेंज किया, लेकिन चेंज करने में हेल्प कौन करेगा, organising ही हेल्प करेगा कि सारे एम्प्लॉइज मान जाएं उस पर्टिकुलर चेंज को अडॉप्ट करने के लिए। पांचवा, एडमिनिस्ट्रेशन, जो लोग आपके ऑर्गेनाइजेशन को चला रहे हैं वो थोड़ा इफेक्टिव हो जाएंगे, क्योंकि उनको पता होगा कि मुझे इसी डिपार्टमेंट में फोकस करना है, उनको पता होगा मुझे इसी प्रोडक्ट लाइन पे फोकस करना है, उनको पता होगा मुझे यहीं बैठना है, उनको पता होगा मेरे यही रिसोर्सेज है, तो वो उन्हीं में बेस्ट रिसोर्सेज अवेलेबल में ही अपना बेस्ट देने की कोशिश करेंगे, यानी कि वो इफेक्टिव हो जाएंगे। छठा पॉइंट, डेवलपमेंट ऑफ पर्सनल। बेटा जब एक इंसान इतनी सारी चीजें करेगा ना, स्पेशलाइजेशन भी अचीव हो जाएगा, रिसोर्सेज को भी प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज करेगा, टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करेगा, तो सीधी सी बात है वो अपना खुद भी डेवलपमेंट होगा। तो ऑर्गेनाइजेशन में organising इस वजह से भी इंपॉर्टेंट है ताकि आदमी का खुद का ट्रेनिंग और खुद का डेवलपमेंट भी होता रहे। और सातवां है एक्सपेंशन एंड ग्रोथ। देखो यार, मान लो टाटा कंपनी है, टाटा कंपनी ने टाटा मोटर या टाटा स्टील से शुरू किया, आज उनकी बहुत सारी अदर ब्रांचेस है। वो क्यों हो पा रहा है? क्योंकि उनकी कंपनी में organising बड़े तगड़े लेवल पे हुई होगी, ठीक है। और स्ट्रक्चर क्या हुआ होगा बेटा, उन्होंने पालन किया होगा कहीं ना कहीं डिविजनल स्ट्रक्चर का, जहां पे प्रोडक्ट के हिसाब से स्ट्रक्चर को बांटा जाता है। वो स्ट्रक्चर वाली नेक्स्ट वीडियो है। अभी हम सिर्फ इतना समझेंगे कि भैया अगर आपको अपनी कंपनी को एक्सपैंड कराना है और कंपनी को ग्रो करवाना है, भैया एक गांव से एक शहर तक, एक शहर से एक स्टेट तक और एक स्टेट से एक देश तक, एक देश से इंडिया से बाहर भी ले जाने के लिए आपको इतना अगर ग्रोथ चाहिए ना, तो ये चीज बड़ी मस्ट है। ऑर्गेनाइज्ड वे में आपको काम करना पड़ेगा, organising करनी पड़ेगी, ठीक है। बात करते हैं भैया organising के प्रोसेस की कि नेक्स्ट टॉपिक क्या है। अब देखते हैं यार, ये देखो, ये ध्यान से सुनना, organising का प्रोसेस जैसे मैंने आपको बताया था प्लानिंग के प्रोसेस में, प्लानिंग के प्रोसेस का निमोनिक मैंने आपको बताया S dies F, S for setting objective, D for developing premises, I for implementing identifying alternatives, E for evaluating the alternative, S for selection of the best alternative, I for implementation of the plan और F for follow up action. तो ये मैंने आपको निमोनिक बताया एस डाइज एफ। वैसे ही organising का प्रोसेस अपने को पढ़ना है और इसका भी निमोनिक एंड में पढ़ा, आपको बता दूंगा। सबसे पहला स्टेप है identification and division of work. यहां पे आपको क्या करना है, काम को बहुत सारे लोगों में बांट देना है। तो आइडेंटिफिकेशन से निकलता है आई, ठीक है, आई। फिर आता है डिपार्टमेंटलाइजेशन। यहां पे आपको अलग अलग डिपार्टमेंट में अपने काम को बांट देना है, जैसे कि भाई प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, purchase department, marketing department, sales department. तो बेटा कुछ इस तरीके से आपको अपने कामों को अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज बांट देना है। आप प्रोडक्शन वाले सिर्फ प्रोडक्शन पे ध्यान देंगे, परचेज वाले रॉ मटेरियल खरीद के लाएँगे, मार्केटिंग वाले मार्केटिंग करेंगे, एडवर्टीजमेंट करेंगे, सेल्स वाले सेल बढ़ाएँगे कैसे, उस पर फोकस करेंगे। तो आपको अलग अलग डिपार्टमेंट में अपने काम को बांट देना है और इसका जो वर्ड निकल के आता है वो निकल के आता है D. Step three, assignment of duty. अब डिपार्टमेंट के अंदर लोग होंगे और लोगों को अपना अपना काम आपको बता देना है, असाइन कर देना है उनको अपना काम। इसका निकल के आता है ए। और स्टेप फोर है एस्टैब्लिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशनशिप। कौन किसको रिपोर्ट करेगा ये कहां पता लगेगा, रिपोर्टिंग रिलेशनशिप में। जैसे ये तीनों इसको रिपोर्ट कर रहे हैं, तो ये सारी चीजें आपको organising के प्रोसेस में क्लैरिफाई करनी पड़ेंगी और इसको हम लोग कहेंगे ई। तो बेटा निमोनिक सिंपल सा बन के आता है, या तो आप इसका निमोनिक कर लो आइडिया, ठीक है, इसको मैं लिख देता हूं यहां पे, या तो आप इसका निमोनिक बना लो आइडिया, लेकिन आइडिया में ध्यान रखना कि ये भैया क्योंकि स्टेप वाइज है ना, प्रोसेस है, तो आपको स्टेप वाइज ही पेपर में लिखनी पड़ेगी, मतलब स्टेप वन पहले, स्टेप टू बाद में, स्टेप थ्री बाद में, फिर स्टेप फोर। इसमें आइडिया में क्या हो रहा है, एस्टैब्लिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशनशिप पहले आ जा रहा है और असाइनमेंट ऑफ ड्यूटी बाद में आ रहा है। तो या तो आइडिया कर लो और या तो सबसे बढ़िया है कि ओरिजिनल रखो, आई ये रख लो, या तो आइडिया कर लो और सबसे ओरिजिनल क्या रखोगे आप, ये भी कर सकते हो, सिंपल ओरिजिनल, बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होगा आपको। क्या कर सकते हो आप, I D A E, simple यही रख लो, I D A E, ठीक है। या तो आइडिया कर लो, लेकिन आइडिया में आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ई बाद में आएगा, और या तो आप सिंपल जेन्युइन लॉजिकल रख लो I D A E, I for identification and division of work, D for departmentalisation, A for assignment of duties, E for establishing reporting relationship. तो ये हो गया आपका प्रोसेस। अब चलिए डिटेल में जानते हैं भैया प्रोसेस में और क्या-क्या चीजें अपने को पढ़नी है। सबसे पहला जो हमारा बेटा वो आ रहा था, वो आ रहा था identification and division of work. आपको काम को ढूंढना है एंड लोगों में डिवाइड कर देना है। अब यहां पे कुछ लिस्ट है कामों की जो मैंने यहां पे लिखी हुई है, आप एक बार पढ़ लीजिए और कमेंट करके बताइएगा क्या इसके अलावा भी और कोई काम एक ऑर्गेनाइजेशन में हो सकता है। मोस्ट प्रोबेबल काम किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में यही है, सारी चीजें यहां पे कवर होती हैं। तो आपको इन सारे कामों को पहले तो ढूंढना है और फिर लोगों में डिवाइड कर देना है। सबसे पहला काम परचेज ऑफ रॉ मटेरियल। सबसे पहले आपको रॉ मटेरियल लाना पड़ेगा सामान को प्रोड्यूस करने के लिए। दूसरा परचेज ऑफ मैन्युफैक्चर्ड एक्टिविटीज। अगर आपको का, आ, कार बनानी है तो टायर एमआरएफ और सी, सी एट से खरीदना पड़ेगा, यानी कि मैन्युफैक्चर्ड सामान भी लेना पड़ेगा, ठीक है। प्रोडक्शन, अगर आपको शर्ट बनानी है तो बटन लेना पड़ेगा, समझ लो बटन तो नहीं बनाने बैठ जाओगे, शर्ट बना रहे हो ना, तो कॉटन क्या है, रॉ मटेरियल है, तो कॉटन रॉ मटेरियल है। और मैन्युफैक्चर्ड एक्टिविटी की बात करें तो बटन क्या है आपका, मैन्युफैक्चर्ड एक्टिविटी है। तो इन दोनों चीजों का जुगाड़ करोगे। फिर प्रोडक्शन करोगे, किसकी कर रहे हो, मान लो एग्जांपल लेके चलते हैं शर्ट की, तो शर्ट की प्रोडक्शन कर ली। फिर प्रोडक्शन करके एक जगह पे रख लोगे, यानी कि वेयर हाउसिंग, स्टॉकिंग।
फिर रिसर्च करोगे मार्केट में मेरी जो बनाई हुई शर्ट है, या उससे पहले प्रोडक्शन से पहले भी आप रिसर्च कर सकते हैं कि भैया इस इस तरह की शर्ट जो जो शर्ट मैं बेच रहा हूं क्या वो बिकेगी। एडवर्टीजमेंट मतलब अपने अपना प्रचार प्रसार करोगे, सेल्स बेचोगे, पैसे का अरेंजमेंट करोगे, बिल्कुल कंपनी के लिए पैसे का अरेंजमेंट करना बहुत जरूरी है। मेंटेनेंस ऑफ अकाउंट, खाता संभालोगे, खाता मेंटेन करोगे, एंड एम्प्लॉइज को अरेंज करोगे, एम्प्लॉइज को मैनेज करोगे। क्या इसके अलावा और कोई काम आपको ऑर्गेनाइजेशन में नजर में आ रहा है? इसके अलावा है एक दो काम, जैसे स्टाफिंग हो गया या अदर कोई भी काम हो गया, तो इसके अलावा भी और काम है, लेकिन ये जो है वो मेजर काम है जो एक ऑर्गेनाइजेशन करती है। आपको इन कामों को अपने ऑर्गेनाइजेशन में ढूंढना है और अलग अलग लोगों में बांट देना है। बस इतनी सी बात हो रही है identification and division of work में। अब बच्चों चलो नेक्स्ट की बात करते हैं, और नेक्स्ट क्या है पॉइंट हमारा? नेक्स्ट है डिपार्टमेंटलाइजेशन। डिपार्टमेंटलाइजेशन में अलग अलग डिपार्टमेंट में कामों को बांटा जाता है। Departmentalization is an organizational structure that separates people into groups और डिपार्टमेंट। मान लो आपके ऑर्गेनाइजेशन में सौ लोग हैं, तो आपने सौ लोगों को दस लोगों को डाल दिया प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में, ठीक है, दस लोगों को डाल दिया आपने परचेज डिपार्टमेंट में, उसके बाद आपने दस लोगों को डाल दिया मार्केटिंग में, दस लोगों को डाल दिया आपने सेल में, ऐसे करके आपने ये सौ लोगों को दस दस करके दस दस करके सारे डिपार्टमेंट में बांट दिया, ठीक है। Okay, these department have their own leadership. हर डिपार्टमेंट का अपना एक मैनेजर, अपना एक लीडर होगा, and work together to complete task. और इस डिपार्टमेंट के अंदर जितने भी लोग होंगे, एक डिपार्टमेंट के अंदर जितने भी लोग हैं, ये सब आपस में मिलजुल के काम करेंगे। एक और बात, अगर दो डिपार्टमेंट हैं और इनके अंदर भी लोग हैं और इनके अंदर भी लोग हैं, तो इनका सबसे पहला काम है कि आपस में मिलजुल के काम करें, और दूसरी बात कि एक दूसरे को भी सपोर्ट करें। ये दोनों डिपार्टमेंट एक दूसरे को भी सपोर्ट करेंगे। मतलब इंटर डिपार्टमेंट कोऑर्डिनेशन और intra department coordination. Inter department मतलब एक डिपार्टमेंट के अंदर कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए और दो डिपार्टमेंट में भी कोऑर्डिनेशन होनी चाहिए। चलो भाई बात करते हैं, डिपार्टमेंटलाइजेशन हो गया। अब बात करते हैं बच्चों, फटाफट से देखते हैं कि हाँ ये देख लेते हैं टाइप्स ऑफ डिपार्टमेंटलाइजेशन। अगर मैं फंक्शनल डिपार्टमेंट की बात करूं कि फंक्शन के हिसाब से अगर डिपार्टमेंट बांटने हैं, तो भैया प्रोडक्शन डिपार्टमेंट प्रोडक्शन करेगा, मार्केटिंग मार्केटिंग करेगा, फाइनेंस फाइनेंस देखेगा और एचआर लोगों को लाएगा। जियोग्राफिक डिपार्टमेंट की बात करते हैं तो भैया जैसे अलग अलग देश में अलग अलग कंट्री में कोई डिपार्टमेंट आपने बांट दिया, जैसे भैया North America department, Latin America department, समझ रहे हो। अगर प्रोडक्ट के हिसाब से आप जो है सामान बनाते हो और प्रोडक्ट के हिसाब से डिपार्टमेंट बांटते हो, जैसे आपकी कंपनी है वो हेल्थ प्रोडक्ट भी बनाती है, दवाइयां बनाती है तो हेल्थ डिपार्टमेंट, वो मेकअप का सामान भी बनाती है तो ब्यूटी डिपार्टमेंट, वो खाने का सामान भी बनाती है तो फूड डिपार्टमेंट, और बेबी यानी कि बच्चे के केयर का सामान बनाती है तो बेबी केयर डिपार्टमेंट। कस्टमर के हिसाब से बांटा जाए तो रिटेल डिपार्टमेंट जहां पे कस्टमर डायरेक्टली आता है सामान खरीदता है, या होलसेल डिपार्टमेंट, या गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट डिपार्टमेंट, या ऑनलाइन अगर आप सामान बेचते हो तो ऑनलाइन सेल्स डिपार्टमेंट।
अगर आप प्रोसेस के अकॉर्डिंग बांटते हो तो रॉ मटेरियल कौन लाएगा, वो डिपार्टमेंट। रॉ मटेरियल प्रोसेस कौन करेगा, वो डिपार्टमेंट। पैकेजिंग कौन करेगा और शिपिंग कौन करेगा, ऐसे करके आप अलग-अलग डिपार्टमेंट बांट सकते हो। फंक्शनल डिपार्टमेंट बांट सकते हो, आप क्या कर सकते हो, आप जियोग्राफिक डिपार्टमेंट बांट सकते हो, प्रोडक्ट डिपार्टमेंट कस्टमर के हिसाब से और प्रोसेसेस के हिसाब से आप डिपार्टमेंट्स को बांट सकते हो, अलग-अलग डिपार्टमेंट को, ठीक है। थर्ड आता है बेटा असाइनमेंट ऑफ ड्यूटी। यहां पे आपको जो इंसान जिस काबिल है उसको वो ड्यूटी बांट देनी है। पढ़ लेते हैं। After dividing the organisation into specialised department, आपने जब डिपार्टमेंट्स को बांट दिया and individual working in different department, और डिपार्टमेंट के अंदर लोगों को भी दे दिया कि हाँ भाई जाओ और काम करो, is assigned a duty matching to his skill and qualification. अब लोगों को जब आपने डिपार्टमेंट में अलग-अलग डिपार्टमेंट में डाल दिया तो उनकी स्किल्स के हिसाब से, उनकी क्वालिफिकेशन के हिसाब से उनको अलग-अलग काम दे दो करने के लिए और वो अपने अपने एक्टिविटी में लग जाएं। The work is assigned according to the ability of of an individual. एक इंसान कितना काबिल है उसके बेसिस से आप उसको काम दे दीजिए, ठीक है। एम्प्लॉइज को उनके जॉब के बारे में बताओगे कैसे? एक डॉक्यूमेंट के द्वारा जो होता है जिसको हम क्या कहते हैं, जॉब डिस्क्रिप्शन। जॉब डिस्क्रिप्शन में जॉब में क्या करना है, छुट्टी कितनी होगी, आने का टाइम, जाने का टाइम, लंच का टाइम, ये सारी चीजें सब लिखा होता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या क्या है, छुट्टी कब होगी, CL, ML, medical leave, casual leave, paid leave, सारी चीजों के बारे में आपको जानकारी दे देते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में। और इस डॉक्यूमेंट में क्लियरली बताया होता है कि क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं आपकी ऑर्गेनाइजेशन में, ऑर्गेनाइजेशन में आप क्यों भर्ती हुए हैं। तो आपको क्या करना है, आपको अपने ड्यूटीज को असाइन कर देना है, लोगों को उनकी ड्यूटीज बांट देनी है। ओके जी, ये भी कर दिया। चौथा पॉइंट निकल के आता है एस्टैब्लिशिंग रिपोर्टिंग रिलेशनशिप, यानी कि कौन किसको रिपोर्ट करेगा। After grouping the activity in different department, the employees have to perform the job and to perform the job every individual needs some authority. देखो, काम को बांट दिया, अब इंसान काम करेगा, काम को करेगा तब जब कोई उस पर अथॉरिटी होगी, नहीं तो हर इंसान आलसी हो जाता है जब कोई रोकने टोकने वाला ना हो। तो अथॉरिटी का होना बहुत जरूरी है। organising के चौथे प्रोसेस में हर इंडिविजुअल की एक अथॉरिटी साइन हो जाती है, ठीक है, कि आप इनके अंडर काम करेंगे। जैसे एक एम्प्लॉय है तो उसका, अ, मैने-, अ, उसका जो मैनेजर होगा वो जूनियर मैनेजर, जूनियर मैनेजर का manager senior manager, senior manager का मैनेजर एसोसिएट वाइस प्रेसिडेंट या एसोसिएट डायरेक्टर, फिर डायरेक्टर, फिर सीईओ, फिर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। मतलब हर बाप का एक बाप होता है। इसका कहने का मतलब यही है। The assignment of the authority relates in the creation of superior subordinate relationship. अगर आप किसी को किसी की अथॉरिटी बनाते हो तो भैया एक हो जाएगा सुपीरियर और एक हो जाएगा सबऑर्डिनेट। आप सुपीरियर सबऑर्डिनेट रिलेशनशिप क्या कर देते हो, कायम कर देते हो। And the question of who reports to whom is clarified, और कौन किसको रिपोर्ट करेगा यह आपको ऑर्गेनाइजेशन में क्लियर हो जाएगा। आई होप कि आपको organising के चारों स्टेप समझ में आ गए होंगे।
Identification and division of work में हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम काम को डिवाइड करते हैं, कामों की लिस्ट मैंने आपको दे दी। डिपार्टमेंटलाइजेशन में मैंने आपको अलग-अलग डिपार्टमेंट दिखाए जहां पे आप अलग-अलग डिपार्टमेंट में लोगों को बांट सकते हो। असाइनमेंट ऑफ ड्यूटीज में उनको उनके काबिलियत के हिसाब से काम देना है, डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करना है जिसको हम लोग कहते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन। और चौथे पॉइंट में हमें reporting relationship, superior subordinate relationship clear कर देनी है कि कौन किसको रिपोर्ट करेगा। आई होप कि बच्चों आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। ऐसी और वीडियो सभी organising की आएंगी तो उनको भी वॉच कर लीजिएगा, पिछली वीडियोस भी देख लीजिएगा। तब तक के लिए हंसते रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। एंड चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना आपकी जिम्मेदारी बनता है, तो फटाफट से इसको सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को अपने वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि हर बच्चे को इसका फायदा मिल सके। जय हिंद।